नमस्कार, crico देख रहे हैं। जय हिंद, मैं हूं raunak. कैसे हैं आप? चालू कर दीजिए फिर से टीम इंडिया के लिए जाप, क्योंकि फिर से शुरू होगा क्रिकेट कैलेंडर, लेकिन एक महीने के बाद। मगर इस बीच क्रिकेट का खेल दुनिया के कई हिस्सों में चल रहा है, जैसे तमिलनाडु टी ट्वेंटी प्रीमियर लीग, जहां एक मैच में ऐसा रिकॉर्ड बन गया जिसके बाद गेंद ने बॉलर से कहा,
मुझे माफ कर दिया आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दें।
दरअसल इस मैच में एक गेंद पर 18 रन बने, जो कि टी ट्वेंटी के इतिहास में एक गेंद पर बनाए गए सबसे ज्यादा रन हैं। गेंदबाज और सालेम स्पार्टन्स टीम के कप्तान अभिषेक तंवर एक गेंद पर सर्वाधिक रन देने वाले दूसरे खिलाड़ी बन गए। वहीं वर्ल्ड क्रिकेट में यह रिकॉर्ड अभी क्लिंट मकॉय के नाम है, जिन्होंने साल 2012-13 में बिग बैश लीग सीजन के एक मैच में एक गेंद पर 20 रन दिए थे। गेंद के साथ हुए इस हश्र का बयान हमें मैच में कमेंटेटर्स बताते हैं, मगर अब ये बात खुद गेंद भी कहेगी, क्योंकि क्रिकेट में अब चिप वाली गेंद का इस्तेमाल शुरू हो चुका है। यस,
चीटिंग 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 करता है तू।
क्रिकेट में लाल गेंद, सफेद गेंद, गुलाबी गेंद के बाद अब चिप वाली गेंद आ रही है। जी हाँ, इंटरनेशनल मैचों के लिए गेंद बनाने वाली ऑस्ट्रेलियाई कंपनी कुकाबुरा ने गेंद के अंदर चिप फिट करने की टेक्नोलॉजी शुरू की है। एक बार ये चिप लगाकर गेंद की सिलाई कर दी गई ना, तो गेंद पूरी तरह फटने तक चिप ना तो बाहर निकलेगी और न ही डैमेज होगी। इस जोरदार टेक्नोलॉजी से खेल के कई पहलुओं पर और इंसाइट मिलेंगी। तो चलिए बताते हैं आपको कि इस चिप वाली गेंद का इस्तेमाल हम मैचों में कब होता देख सकेंगे। मगर उससे पहले आपके दिमाग के अंदर जो क्रिकेट का चिप फिट हुआ है ना, उसे ऑन करिए और जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाइए, KiWE ऐप का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करिए। रोज रात को 10 बजे क्रिकेट से जुड़े कुछ आसान से सवालों के येस या नो में जवाब दीजिए इस KiWE ऐप पर क्विज खेलकर, वो भी फ्री में, कोई एंट्री फीस नहीं है, फ्री में क्विज खेलो और हजारों रुपए जीतने का मौका है आपके पास। हजारों लोग डेली खेल रहे हैं। अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया तो क्या कर रहे हो बाबा? डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्दी से KiWE ऐप को डाउनलोड करो और वीडियो में आगे बढ़ो। तो भैया, क्रिकेट में जब से टेक्नोलॉजी की एंट्री हुई है, ये खेल और मजेदार हो गया है। पहले टेक्नोलॉजी के नाम पर Third Umpire का इंट्रोडक्शन हुआ, फिर हॉटस्पॉट और स्नीकोमीटर जैसी टेक्नोलॉजी ने क्रिकेट में अंपायर की गलतियों को सुधारने की अच्छी पहल की। डीआरएस का नियम तो पूरा टेक्नोलॉजी का ही खेला है। इतनी सारी टेक्नोलॉजी होने के बाद भी हम सब ने देखा है कि कैसे गिल को डब्ल्यूटीसी फाइनल में गलत आउट दिया गया। ऐसे में जिस टेक्नोलॉजी की बात मैं करने जा रहा हूं, अगर वो डब्ल्यूटीसी में इस्तेमाल होती तो Third Umpire चाहकर भी गिल को आउट नहीं दे पाता। तो क्या है वो टेक्नोलॉजी? ये है cricket ball में चिप। जी हां, अब क्रिकेट में चिप वाली गेंद बनने से कई और राज खुलेंगे। इससे फायदा ये होगा कि चिप वाली गेंद से गेंदबाजी और बल्लेबाजी का रियल टाइम डेटा मिल सकेगा। जब गेंदबाज गेंद रिलीज करने की पोजीशन में आएगा तब से ही चिप डेटा दिखाना शुरू कर देगी। इससे गेंदबाज के आर्म रोटेशन का एंगल, रोटेशन की रफ्तार, बॉल रिलीज करने की रफ्तार और रिलीज पॉइंट की जमीन से ऊंचाई, गेंद की पिच पर टप्पा खाने की रफ्तार और गेंद के बल्लेबाज तक पहुंचने के वक्त उसकी रफ्तार, सब कुछ इस चिप में दर्ज होगा और यह डेटा रियल टाइम में स्क्रीन पर दिख सकेगा। स्पोर्ट्स टेक्नोलॉजी पर काम करने वाली ऑस्ट्रेलियाई कंपनी स्पोर्ट्स कोर ने कूकाबुरा की मदद से यह चिप वाली गेंद तैयार की है। स्पोर्ट्स कोर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज माइकल कास्पारोविच की कंपनी है। वही कास्पारोविच जिसे अपने प्लेइंग डेज में सचिन तेंदुलकर ने बहुत मारा था। <laughs> शारजा वाला गेम भूल गए।
खैर, वापस आते हैं चिप वाली गेंद पर। तो चिप वाली गेंद का इस्तेमाल big bash T twenty league में इस्तेमाल किया जाएगा। अगर इस लीग के लेवल पर चिप वाली गेंद का इस्तेमाल सक्सेसफुल रहा तो इसे इंटरनेशनल लेवल पर इस्तेमाल करने के बारे में भी सोचा जा सकता है। हालांकि इसके लिए पहले आईसीसी की अनुमति भी लेनी होगी। ऐसा नहीं कि चिप वाली गेंद जो डेटा दे सकती है वो पहले उपलब्ध ही नहीं होता, मगर इस नई चिप वाली गेंद से रियल टाइम डेटा भी मिल पाएगा और ये डेटा बिल्कुल सटीक होगा। और जब दर्शकों को मैच देखने के साथ साथ स्क्रीन पर रियल टाइम डेटा देखने को मिलेगा तो क्रिकेट का रोमांच भी बढ़ जाएगा ब्रो। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि स्मार्ट बॉल यानी चिप वाली गेंद बनाने के लिए गेंद की सिलाई से पहले ही इसके अंदर मूवमेंट सेंसर लगा दिया जाता है और फिर ऊपर से सिल दिया जाता है। सेंसर को एक रबर फ्रेम के अंदर रखा जाता है ताकि गेंद के वजन, स्विंग, बाउंस वगैरह पर असर ना पड़े। वैसे सिर्फ गेंद ही नहीं, अब तो बैट के सिरे पर और अब एक डिवाइस लगाकर बल्लेबाज प्रैक्टिस करते हैं और ये सेंसर बैट के घुमाने की स्पीड, एंगल और खेले गए शॉट की एफिशिएंसी की जानकारी भी इकट्ठा करती है। तो इस डिवाइस को बैट के सिरे में लगाने के बाद इसे एक ऐप से जोड़ा जाता है और ये सारे काम करता है। तो ये है वो टेक्नोलॉजी जिससे खेल में और मजा बढ़ेगा। वैसे मजे से याद आया, आपने हमारा रिव्यू चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है? अब वो चैनल बदलने वाला है, उसका नाम बदलने वाला है और अंदर देखने वाला सारा मटेरियल भी बदलने वाला है। कब से? कल से, बोले तो 16 तारीख से। और इस चैनल का नाम होगा आ, कल ही पता चलेगा। तो नाम बदलने वाला है, ये सस्पेंस अब बस एक ही दिन का मेहमान है। तो कल नए नाम की तैयारी आपको पता चल जाएगी जो पूरी हो चुकी है, और नाम कैसा लगा वो भी कल जैसे आदि पुरुष का हम लोग रिव्यू करेंगे ना, वो उस टाइम पे बता देंगे, उससे पहले ही बता देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, RJ raunak रिव्यूज चैनल को, डिस्क्रिप्शन में उस चैनल का लिंक दिया है। लेकिन फिलहाल हम जाएगी और रात को 10 बजे आपको लाइव मिलेंगे KiWE ऐप पर। फ्री में क्विज खेल कर अगर हजारों रुपए जीतना चाहते हो तो KiWE ऐप को भी जरूर डाउनलोड करना। Thank you for watching Crico, subscribe करके जाना। जल्दी मिलते, जय हिंद।